दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है एक ओल्ड लेडी को दिखाते हुए, जिसके पीछे एक लेडी जिसका चेहरा हमें नहीं दिखाया जाता वो एक डॉग छोड़ देती है। ये ओल्ड लेडी इस डॉग से अपनी जान बचाने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वो बच नहीं पाती। और फिर हम इस ओल्ड लेडी का फ्यूनरल देखते हैं जिसमें जोनस नाम का मेन कैरेक्टर था और ये ओल्ड लेडी जोनस की दादी और फ्रेडरिक यहाँ जो खड़ा था वो जोनस का ग्रैंडफादर था। जो जोनस के फादर थे वो अपने फादर यानी जोनस के दादा से रिश्ता नहीं रखते थे, इसलिए जोनस की माँ फ्रेडरिक को माफ करने के लिए कहती है। बातचीत के दौरान इनकी गाड़ी की तरफ एक फुल स्पीड में गाड़ी आती है और इस एक्सीडेंट में जोनस के पेरेंट्स मारे जाते हैं, जिससे जोनस एकदम अकेला हो जाता है। हालांकि जोनस के फादर की वजह से जोनस का भी अपने दादा फ्रेडरिक के साथ कुछ खास रिलेशन नहीं था, इसलिए वो अपने आप को काफी अकेला महसूस करता है। जोनस इस आइलैंड को छोड़कर अपनी आंट के पास जाने का फैसला करता है, जिससे जोनस के दोस्त खास तौर से बेस्ट फ्रेंड नीना बहुत दुखी होती है, क्योंकि वो जोनस को पसंद करती थी। लेकिन तभी फ्रेडरिक जोनस के पास आता है और कहता है कि तुम्हारे फादर के साथ मेरे रिलेशन अच्छे नहीं रहे, लेकिन मैं तुम्हारे साथ रखना चाहता हूँ, इसलिए तुम मेरे साथ रह सकते हो। ये सुनकर जोनस और जोनस के सभी दोस्त बहुत खुश होते हैं, क्योंकि अब जोनस को यहाँ से नहीं जाना पड़ेगा। खैर, वक्त बीतता है और जोनस फ्रेडरिक के साथ काफी अच्छा फील करता है और कुछ समय बाद स्कूल भी ओपन हो जाते हैं और फिर जोनस अपने सभी दोस्तों के साथ स्कूल जाना शुरू कर देता है। एक दिन इनके स्कूल में हेलेना नाम की एक नई टीचर आती है और इन सबको बीच पर ले जाती है। यहाँ हेलेना स्टूडेंट्स को बताती है कि तुम्हारी जो लैंग्वेज टीचर थी उनका एक्सीडेंट हो गया, इसलिए अब मैं तुम्हें टीच करूंगी। ऐसे अचानक टीचर के गायब हो जाने से नीना और उसकी दोस्त जूल को काफी अजीब लगता है, इसलिए ये दोनों हेलेना को ज्यादा पसंद नहीं करती। लेकिन हेलेना इन लोगों से इंटरेक्ट होना चाहती थी, इसलिए ये जोनस और उसके दोस्तों के पास आती है और शिफ्टिंग में मदद करने के लिए कहती है। ये लोग भी अपने टीचर की हेल्प करने के लिए राजी हो जाते हैं। वहीं अगले दिन नीना और जोनस साथ स्कूल जा रहे होते हैं और यहाँ पे हम देख पाते हैं कि ये दोनों काफी क्लोज फ्रेंड हैं। खैर, स्कूल पहुंचने के बाद शिफ्टिंग करते वक्त जोनस और उसका फ्रेंड हेलेना को देखते हैं। यहाँ नीना को क्लोसेट में एक बैग मिलता है जिसे नीना खोलने ही वाली होती है कि तभी हेलेना यहाँ आ जाती है और उसे बैग खोलने से पहले ही दूसरे काम में लगा देती है। काम करने के दौरान नीना के पैर में चोट लग जाती है, इसलिए सब लोग नीना की मदद करते हैं और शाम को जोनस नीना से घर पर मिलने भी जाता है और दोनों एक साथ अच्छा टाइम बिताते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम हेलेना के उस बैग को देखते हैं जिसे हेलेना ने नीना से छुपाया था और इस बैग में जोनस के काफी सारे फोटोज थे। इससे हमें यह पता चलता है कि नीना स्कूल टाइम के पहले से ही जोनस को जानती है। हेलेना इन सभी फोटोज को जला देती है ताकि ये किसी के भी हाथ ना लग पाए। अगली सुबह जोनस मॉर्निंग वॉक पर जाता है और पीछे से हेलेना भी इसके साथ ज्वाइन हो जाती है और जोनस से नीना के बारे में पूछती है कि क्या तुम दोनों रिलेशन में हो। इस पर जोनस कहता है पता नहीं, और फ्यूचर में होंगे या नहीं ये भी नहीं पता। हेलेना जोनस के साथ फ्लर्ट करना शुरू कर देती है और ये बात जोनस को भी बुरी नहीं लगती। क्लास के दौरान हेलेना सभी स्टूडेंट्स को एक पोएम लिखने का असाइनमेंट देती है। जोनस तो अपनी पोएम अच्छे से लिख लेता है, लेकिन नीना को कुछ भी समझ में नहीं आता, इसलिए वो जोनस के घर आ जाती है और जोनस नीना को पोएम लिखने में मदद करता है। इसके बाद फ्रेडरिक, नीना और जोनस एक साथ बैठकर डिनर करते हैं। इस दौरान नीना जोनस की राइटिंग की तारीफ करती है, लेकिन जब फ्रेडरिक जोनस की पोएम रीड करता है तो उसे कुछ खास पसंद नहीं आती।
फ्रेडरिक बताता है कि पहले मैं राइटिंग भी करता था, लेकिन इसका कोई स्कोप ना देखकर मैंने teaching करनी शुरू कर दी। फ्रेडरिक की ये बातें सुनकर जोनस का कॉन्फिडेंस लेवल लो हो जाता है। अगले दिन क्लास खत्म होने के बाद हेलेना जोनस को रोक लेती है और कहती है कि तुमने नीना की पोएम क्यों लिखी? इस पर जोनस हेलेना को सॉरी बोलता है और हेलेना कहती है कि यहाँ पर हम दोनों अकेले हैं, इसलिए तुम मुझे मेरे नाम से बुला सकते हो। और साथ ही ये भी कहती है कि आगे से तुम नीना का कोई भी असाइनमेंट मत करना, और तुमने इस पोएम के अलावा कुछ और भी लिखा है तो तुम मेरे घर आकर मुझे दिखा सकते हो। ये सुनकर जोनस को अच्छा लगता है, इसलिए वो शाम को हेलेना के घर के बाहर एक नोटबुक रख देता है और बिना मिले ही वापस जाने लगता है। लेकिन तभी हेलेना जोनस को अंदर बुलाकर बैठाती है और शावर लेने चली जाती है। हेलेना ऐसे कपड़े बदलती है कि जोनस को सब दिखाई देता है। इसके बाद हेलेना जोनस की राइटिंग पढ़कर इमोशनल हो जाती है और दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं और फिर इंटीमेट हो जाते हैं। अगले दिन नीना स्कूल जाने के लिए रास्ते में जोनस का वेट कर रही थी कि तभी उसे जोनस और हेलेना दोनों साथ नजर आते हैं, जिन्हें देखकर नीना छुप जाती है। क्लास में हेलेना जिस तरीके से जोनस को टच करती है, इससे जूल को कंफर्म हो जाता है कि हेलेना और जोनस के बीच कुछ तो है। ये बात वो नीना को भी बताती है, जिससे नीना काफी सैड हो जाती है। नीना हेलेना को बता देती है कि वो पोएम मैंने नहीं बल्कि जोनस ने लिखी थी। और जब नीना जोनस के साथ घर जा रही होती है तो ये बात जोनस को ही बता देती है, जिस पर जोनस कहता है कि मैंने पहले ही ये बात हेलेना को बता दी थी। नीना को काफी अजीब लगता है कि ये जानने के बाद भी हेलेना ने स्ट्रेंज बिहेव क्यों किया। इसके बाद नीना और जोनस दोनों जोनस के पुराने घर में जाते हैं ताकि इसकी साफ सफाई कर सकें, क्योंकि जोनस यहाँ रहने का फैसला करता है। जोनस अपने बचपन का सारा सामान देखकर इमोशनल हो जाता है। जोनस को रोता हुआ देखकर नीना उसे गले लगा लेती है और कहती है कि मैं तुम्हें छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी। इसके बाद दोनों किस कर लेते हैं, यानी अब से ये रिलेशन में थे। इसके बाद स्कूल की फिफ्टियथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की जाती है, जिसमें पुराने टीचर फ्रेडरिक को भी बुलाया जाता है। स्पीच देते वक्त जब फ्रेडरिक हेलेना को देखता है तो उसे अचानक से धक्का लगता है और वो नीचे गिर जाता है। ये देखकर तुरंत ही जोनस फ्रेडरिक को घर ले जाता है। रात को नीना हेलेना को लेकर बात करती है और कहती कि हेलेना शायद किसी की तरह दिखना चाहती थी, इसलिए उसने हेयर कट भी किए थे। लेकिन जोनस नीना की बातों को सीरियसली नहीं लेता और दोनों में झगड़ा हो जाता है। नीना के घर से चले जाने के बाद चुपके से हेलेना जोनस के कमरे में आ जाती है और दोनों इंटीमेट होते हैं। हेलेना सुबह लेट उठती है, इसलिए वो चुपके से ही घर से बाहर जाने लगती है ताकि कोई भी उसे जोनस के घर से निकलता हुआ ना देखे। लेकिन नीना हेलेना को देख लेती है। दरअसल नीना जोनस के साथ लड़ाई खत्म करना चाहती थी, इसलिए वो जोनस के लिए कुछ लेकर आती है। लेकिन जब हेलेना को जोनस के घर से बाहर निकलता देखती है तो गुस्से में इसे बाहर छोड़कर यहाँ से चली जाती है। कल के इंसिडेंट के बाद फ्रेडरिक एक पुराना लेटर निकालकर पढ़ता है और फिर इसके बाद कहानी शिफ्ट होती है नीना और जूल पर, जो कि दोनों स्कूल में रनिंग कर रहे थे। यहाँ जूल कहती है कि जब फ्रेडरिक ने हेलेना को देखा तभी उनकी तबीयत बिगड़ गई। हालांकि ये बात बहुत ही अजीब थी, नीना ने भी ये बात नोटिस की थी, लेकिन जब जूल को भी यही लगा तो नीना श्योर हो जाती है कि जरूर कुछ तो गड़बड़ है। इसलिए नीना और जूल इस बात का पता लगाने का फैसला करती हैं। इधर हम फ्रेडरिक को देखते हैं जो कि कल के इंसिडेंट से इतना ज्यादा डर गया था कि जोनस को भी स्कूल जाने से रोकने लगता है और साथ ही जोनस से हेलेना के बारे में पूछता है। हेलेना का नाम सुनकर जोनस कहता है कि क्या आप इन्हें जानते हो? इस पर फ्रेडरिक कहता है कि नहीं, लेकिन हाँ, उस जैसी दिखने वाली टीचर को मैं अच्छे से जानता था।
जोनस फ्रेडरिक की एक नहीं सुनता और स्कूल आ जाता है। वहीं नीना लाइब्रेरी में जाकर पुराने टीचर्स के बारे में पता करती है और ये बात हेलेना को भी पता चल जाती है। नीना टीचर्स की बुक में एक टीचर को देखती है जिसका hair style to copy Helena ने किया था। जोनस स्कूल आकर जूल से नीना के बारे में पूछता है और जूल के बताने पर लाइब्रेरी की तरफ जाने लगता है। इधर हेलेना नीना के पास लाइब्रेरी में आ जाती है। हेलेना को देखकर नीना ओल्ड टीचर और इसका रिलेशन पूछती है। ये सुनकर हेलेना गुस्से में नीना का गला दबाने लगती है और यही नीना को मार देती है। और फिर जब लाइब्रेरी से बाहर निकल रही होती है तो सामने जोनस आ जाता है जो नीना के बारे में पूछता है। इस पर हेलेना कहती है कि मैं लाइब्रेरी से आई हूँ, वहां तो नीना नहीं है। जोनस के चले जाने के बाद हेलेना लाइब्रेरी में आकर अपनी गलती के लिए बहुत रोती है और फिर नीना की डेड बॉडी को बॉक्स के पीछे छुपा देती है। इसके बाद हेलेना ब्लैंकेट और कुछ रोप्स लेती है और नीना की डेड बॉडी को कवर करके यहाँ से छुपते छुपाते ले जाती है। स्कूल के पीछे के दरवाजे से हेलेना नीना की डेड बॉडी बाहर लाकर अपनी गाड़ी में रख देती है। यहीं पर नीना की साइकिल भी थी, जिसे देखकर हेलेना इसे भी अपनी गाड़ी में रख लेती है। वहीं जोनस हर जगह नीना को ढूंढता फिरता है और जब जूल से पूछता है तो वो बताती है कि मैंने उसे लास्ट टाइम लाइब्रेरी में देखा था। शाम को हेलेना नीना की डेड बॉडी और साइकिल लेकर बीच पर आ जाती है और ऐसा सीन क्रिएट करती है जिससे सबको ये लगने लगे कि नीना स्विमिंग करते वक्त डूबकर मरी है। रात को जोनस हेलेना को बात करने के लिए अपने घर बुलाता है और हेलेना अपने साथ कुछ खतरनाक दवाई पीस कर लाती है। हेलेना जोनस को बताती है कि उससे मेरी लाइब्रेरी में बात हुई थी और उसने मुझे सुबह के टाइम घर से बाहर निकलते वक्त देख लिया था, उसे सब कुछ पता चल गया था। इस पर जोनस कहता है कि तुम्हें ऐसे घर में नहीं आना चाहिए। ये सुनकर हेलेना कहती है कि तब तो तुम्हें बड़ा मजा आया था। जोनस को रिलैक्स फील कराने के लिए हेलेना ड्रिंक बनाती है और साथ ही वो दवाई भी मिला देती है। हेलेना जोनस को राइटिंग पर ध्यान लगाने के लिए कहती है, लेकिन जोनस कहता है कि मेरे ग्रैंडफादर को मेरी राइटिंग में कोई दिलचस्पी नहीं है। इस पर हेलेना जोनस को एक कमाल का राइटर बताती है और इसी लाइन में आगे बढ़ने के लिए कहती है, साथ ही ब्रेकअप करने के लिए भी कहती है। और जब हेलेना यहाँ से जा रही होती है तो जोनस उसे रोक लेता है और किस करने लगता है और यहीं पर दोनों इंटीमेट हो जाते हैं, जिस वजह से जोनस अपने घर देर से पहुंचता है। हेलेना की दी हुई ड्रिंक जोनस ने बहुत कम पी थी, इसलिए वो उस पर ज्यादा असर नहीं होती। घर आने के बाद फ्रेडरिक हेलेना को लेकर बात करता है क्योंकि वो जानता था कि जोनस हेलेना के पास से ही आया है। इस पर जोनस कहता है कि आपसे ज्यादा मुझ पर वो भरोसा करती है। अगली सुबह फ्रेडरिक जोनस को नीना की डेड बॉडी के बारे में बताता है और इस बीच फ्रेडरिक की तबीयत खराब हो जाती है, जिस वजह से उसे हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। जोनस अपने दोस्तों से कहता है कि नीना एक माहिर स्विमर थी, वो ऐसे नहीं मर सकती। जूल से पता चलता है कि नीना हेलेना के बारे में जानने के लिए लाइब्रेरी गई थी, इसलिए सभी दोस्त हेलेना के बारे में पता लगाते हैं। इधर हेलेना फ्रेडरिक के पास चली जाती है और कहती है कि मेरी माँ तुमसे प्यार करती थी, लेकिन तुमने उनका साथ नहीं दिया और उन्होंने मेरे सामने समुंदर में अपनी जान दे दी। तुम्हारी वजह से मेरी माँ मरी और उसी के बदले मैंने तुम्हारी पूरी फैमिली को मार दिया। यानी वो ओल्ड लेडी के पीछे डॉग छोड़ने वाली हेलेना थी। जोनस के पेरेंट्स का एक्सीडेंट हुआ, वो भी हेलेना की वजह से ही हुआ। वहीं जोनस और उसके दोस्तों को भी हेलेना की माँ के बारे में पता चल जाता है। इसलिए जब हेलेना फ्रेडरिक को घर लेकर आती है तो जोनस उसे सच बताने के लिए कहता है, लेकिन बताने से पहले हेलेना कॉफी पीने के लिए कहती है और जोनस की कॉफी में वो खतरनाक दवा मिला देती है। कॉफी पीते वक्त हेलेना सारी सच्चाई बता देती है।
और जब जोनस की तबीयत खराब होने लगती है तो वो जोनस को पानी में डुबाने की कोशिश करती है, लेकिन जोनस बचकर घर में आ जाता है। वहीं फ्रेडरिक पैरालाइज होने की वजह से जोनस की हेल्प नहीं कर पाता और पानी का जग गिरा देता है। हेलेना जोनस के पीछे आकर उस पर अटैक कर देती है और जोनस वहीं पड़े कांच के टुकड़े से उसे मार देता है। और फिर फ्रेडरिक हेलेना की मां का लेटर दिखाता है जिसमें उसने अपने प्यार का इजहार किया था। और इसी के साथ यह मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको इस मूवी का लिंक चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और ऐसी और movies के Explanation के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियोस आपसे मिस ना हो। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.